मैं यहाँ आया आपसे कुछ बातें कहने के लिए और कुछ गंभीर बातें कहना चाहता हूँ हाला कि इस देश में अब परंपरा तूट गई है गंभीर व्याख्यानों की, गंभीर भाशनों की आज कल इस देश में जिस करह के भाशन होते हैं वो भाशन मुझे लगता नहीं कि इस देश को कोई दिशा दे पा रहा है गंभीर बातें होती नहीं है, ना समाज में हो रही है, ना पार्लिमेंट के अंदर हो रही है जिनको देश की दिशा देनी चाहिए, वो दिशाहीन हो गए है तो दिशाहीन लोग कभी समाज को दिशा नहीं दे पाते मेरे जैसे आदमी को इस काम में लगना पड़ा ये मैं बहुत खुशी से नहीं लगा हूँ देश की परिस्थितियां, देश के हालात बढ़ते हुए इस देश के ऊपर अंतर राश्पय दवाव बढ़ती हुई गुलामी, तूटता हुआ समाज, शक्ती हीन होता हुआ समाज बढ़ती हुई गरीबी, बेरोजगारी ये तमाम बड़े कारण हैं जिनोंने मेरे जैसे नौजवान को बहुत अंदर से परेशान किया है और उस परेशानी में ही, मैं इस काम में लगा हूँ मेरे सोचने का ढ़ंग थोड़ा फरक है किसी भी समस्या के बारे में, मैं जब विचार करता हूँ तो थोड़ा गहरे जाता हूँ उस समस्या में उसका शायद एक कारण ये भी हो सकता है कि मैं विज्ञान और तक्नीकी का विद्यार्थी रहा और आज भी हूँ तो विज्ञान और तक्नीकी का विद्यार्थी होने के नाते किसी भी समस्या की समाधान तलाशने के लिए उसके जब तक historical aspect को समझ नहीं लेता तब तक मुझे वो समस्या समझ में नहीं आती को समझने के लिए पिछले कुछ वर्षों में मैंने लगभग 20,000 से जादा दस्तावेज कठे किये हैं ये जो डॉकुमेंट्स मैंने कठे किये हैं ये इंडिया ओफिस लाइबरेरी के डॉकुमेंट्स हैं लंडन के ब्रिटिश हाउस ओफ कॉमेंट्स की लाइबरेरी के डॉकुमेंट्स हैं दुनिया के तमाम दूसरे देशों की लाइबरेरी और आर्काइब्स से निकाले गए डॉकुमेंट्स हैं कुछ डॉकुमेंट हिंदुस्तान की आर्काइब से निकाले हैं मैंने और उनके आधार पर जो मेरी समझ बनी है वही आपसे शेयर करने आया हूँ वो सही भी हो सकती है गलत भी हो सकती है और विनम्रता से यही कह रहा हूँ कि अगर आपको कहीं गलत लगे तो आप जरूर मुझे सुधारने की कोशिश करें यह एक बड़ा अभ्यान है देश का काम है जिसमे में लगा हुआ हूँ और अगर मुझसे गलती होगी तो सारे देश को उसका नुकसान सहिन करना पड़ेगा तो यह आपकी जिम्मेदारी है कि मेरी गलतियों को सुधारें देश आजाद हो गया है और आजादी के पचास साल पूरे हो गए सारे देश में राजनेतिक इस तर पर एक जश्न जैसा माहौल है हलांकि उसकी आत्मा मरी हुई है और माहौल इस तरह का है कि हम तो आजाद हो गए हैं पचास साल पूरे हो गए हैं यह देश गड़तंत्र हो गया है और हिंदुस्तान की पारलिमेंट में भी उस दिन 15 अगस्त मने 14 अगस्त की रात 1997 को आपने जो कुछ देखा वो देखा ही होगा आजादी का एक बड़ा मेला सा मनाया गया इस देश में आजादी के जश्न मनाने के भी कुछ ऐसी परमपराएं पड़ रही हैं जैसे उधारन के लिए इस देश में आजादी का जश्न मनाने के लिए अमरीका से एक संगी तक गया गया था यानी तो हिंदुस्तान की आजादी का जश्न मनाने के लिए अमरीका से संगीतकार बुलाया जाता है ये मेरे समझ के बाहर की बात है उस यानी को हिंदुस्तान की आजादी के बारे में क्या समझ है और कितनी समझ है और साथ ही साथ उस यानी को संगीत की कितनी समझ है जो मेरे देश में चलता है और बजाया जाता है फिर एक दिन मैंने सुना अख़ारों में पढ़ा कि हिंदुस्तान की आदादी का जश्न मनाने के लिए अमरीका की एक नाटक कमपनी आई उसका नाम था पॉल टेलर की कमपनी तो पॉल टेलर की कमपनी हिंदुस्तान के दस बारे शहरों में नाटक करती थी और पॉल टेलर जो है उस नाटक के माध्यम से दिखाने की कोशिश करते थे लेकिन उनको मालूम नहीं था कि जहासी किरानी लक्ष्वाई कौन थी और उसने क्या क्या किया था वो कोशिश करते थे हिंदुस्तान की आजादी का इतिहास बता थी लेकिन उसी द्रश्टी से कोशिश करते थे जैसे अमरीका वाले हिंदुस्तान को देखते हैं भारत को देखते हैं और दुर्भाग ये है कि हिंदुस्तान की आजादी के जशनिके जितने कारिक्रम हो रहे हैं वो सब विदेशी कमपनियों द्वारा स्पांसर हो रहे हैं मने जिन विदेशी कमपनियों के कारण इस देश की आजादी चली गई थी जिस इस्ट इंडिया कमपनी और अंग्रेजों के कारण इस देश की आज़ादी चली गई थी अभी उनी देशों की कमपनियों को हमारे देश की आज़ादी से इतना प्यार कैसे हो गया टेली विज़न पे रात दिन विग्यापन आप देखिए तो जितने विग्यापन हिंडुस्तान की आज़ादी के कारिकरम के आते हैं वो सब विदेशी कमपनियों द्वारा प्रायोजित किये होते हैं तो ये कुछ विद्रूपताएं हैं ये कुछ विडम बनाए हैं इस देश की और इसी विडम बना के बीच मैं मेरी बात आपसे कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो आज़ादी के पचास साल पूरे हुए हैं हम कहां आ गए हैं और हुआ क्या है पिछले पचास साल में पिछले पचास साल में जो कुछ इस देश में हुआ है उसको अगर ठीक से समझना हो मेरे जैसे विद्यारती के लिए तो मैं हिंदुस्तान के पिछले पांच साल को भी समझना चाहता हूँ कि पिछले पांच साल इस देश में क्या हुआ है और पिछले पांच साल इस देश में जो कुछ हुआ है अगर वो समझ में आजाएगा तो अभी जो कुछ चल रहा है वो भी आपके समझ में आजाएगा और मैं मेरी बात यहां से शुरू कर रहा हूँ कि इस देश में कोई आजादी आई नहीं है और इस पर ताली बजाने की जरूरत नहीं है यह मेरे दिल का दर्द है इस देश में कोई आजादी आई नहीं है यह देश अभी भी उतना ही गुलाम है जितना की अंग्रेजों के जमाने में था और कई बार मैं इस बात को एक कदम आगे जाके कहता हूँ कि यह देश इस समय अंग्रेजों के जमाने से ज़्यादा गुलाम है देश की व्यवस्थाएं अंग्रेजों के जमाने से ज़्यादा गुलाम है तो प्लैनिंग के तीन चरण निरधारित किये गए है पहला चरण ये है सबसे पहले हिंदुस्तान की अर्थ व्यवस्था को खलास किया जाए और जो बात चल रही है ब्रिटिश हाउस आफ कॉमंस में वो बात ये चल रही है कि इंडियन एकॉनुमिक सिस्टम को कॉलैप्स करा दिया जाए और इंडियन एकॉनमिक सिस्टम जब कॉलेप्स हो जाएगा तो हिंदुस्तान के व्यापारी, हिंदुस्तान के उद्योगपती, हिंदुस्तान के पूजीपती सब खलास हो जाएगे और ये व्यापारी, पूझी पती और उद्योग पती अगर खलास हो जाएंगे हिंदुस्तान में तो हमारी इस्ट इंडिया कंपनी का माल हिंदुस्तान के गाउं गाउं में बिखने लगेगा और इस डिबेट को चलाते हुए बिलवर फोर्स कह क्या रहा है एक मज़ेदार बात आज आप देख रहे हैं जो चल रहा है उसका कंपरीजन में कर रहा हूँ बिलवर फोर्स कह रहा है कि हमको हिंदुस्तान में फ्री ट्रेड करना है तो एक MP पूछता है उससे वाट दो यू मीन बाई फ्री ट्रेड तो बिलवर फोर्स कह रहा है कि फ्री ट्रेड का माने ब्रिटिश गुड्स का हिंदुस्तान के गाउं गाउं में बिकना ब्रिटिश गुड्स का बिटेन के माल का हिंदुस्तान के बाजारों में भर जाना और ब्रिटेश के माल का, ब्रिटेन के माल का, हिंदुस्तानी लोगों द्वारा ज्यादा से ज्यादा कंजम्शन करना, उपभोक करना ये है फ्री ट्रेड इसके सेकंड पार्ट में एक बात और कहरा है बिलवर्फोर्स, फ्री ट्रेड की व्याक्षा करते हुए सेकंड पार्ट में ये कह रहा है, कि ये जो फ्री ट्रेड चलेगा, इसमें एक चीज और होनी चाहिए कि हिंदुस्तान में बहुत अच्छा रॉ मिटीरियल है, जो इंगलेंड में नहीं है जैसे कौटन का रॉ मिटीरियल है, स्टील के ओर्स हैं इस्टेश में, आईरन ओर बहुत अच्छा है और भी तमाम तरह के रॉ मिटीरियल है, तो वो कह रहा है कि कुछ इस तरह का फ्री ट्रेड चलना चाहिए कि जिससे हिंदुस्तान का सारा का सारा रॉ मिटीरियल ब्रिटेन में आना शुरू हो जाए और उस रॉ मिटीरियल के लिए हमको एक नया पैसा खर्च नहीं करना पड़े और उस रॉ मिटीरियल से हम फिनिश प्राड़क्ट बनाएं और वापस इंडियन मार्केट में ले जाकर बेचें तो जब ये डिबेट कंक्लूड हो रही है तो उस डिबेट को इंप्लिमेंट करने के लिए पॉलिसीज बनाई जा रही है और वो पॉलिसीज क्या बन रही है पहली पॉलिसी बनी है और इस्ट इंडिया कंपनी को एक चार्टर इशू किया गया है ये इस्ट इंडिया कंपनी जब आई है तो बीस-बीस साल के चार्टर उसको दिये जाते है पहला चार्टर 1601 में मिला है फिर दूसरा चार्टर 1621 में मिलता है फिर इस तरह से 20-20 साल से चार्टर दिये जाते हैं चार्टर माने अधिकार पत्र तो इस तरह से 1813 की ये डिबेट जब कन्क्लूड हो गई है तो इस इंडिया कंपनी को एक special चार्टर इशू किया गया है House of Commons की तरह से और उस तरफ से और चार्टर का नाम है चार्टर फॉर फ्री ट्रेड और मैं जोर दे रहा हूँ इस फ्री ट्रेड शब्द पर कि ये जो फ्री ट्रेड शब्द है ये कोई नया नहीं है ये डाई सथीन सा साल पुराना शब्द है आज जो कुछ आप अख़वारों में पढ़ते हैं सुनते हैं कि इस देश में liberalization हो रहा है globalization हो रहा है किस लिए हो रहा है फ्री ट्रेड के लिए हो रहा है तो ये free trade तो इस देश में अंग्रेजों ने भी चलाया है और अंग्रेज इस देश में free trade क्यों चला रहे हैं Indian economic system को बरबाद करना है और British economic system को इस देश में इस्थापित करना है इसके लिए वो free trade चला रहे है तो उस free trade में policies क्या बन रही है जो सबसे पहली policy बनी है company सरकार की 1813 में इस देश में company की सरकार है बिटेन की सरकार नहीं बिटेन की सरकार आई है 1858 के बाद रानी की सरकार सीधे 1858 के बाद आई है उसके पहले company की सरकार है माने इस्ट इंडिया company की सरकार है तो East India Company की सरकार जो है वो पॉलिसी क्या बना रही है Free Trade का Charter आ गया है और उसके आधार पर जो सबसे पहली पॉलिसी बनाई जा रही है वो पॉलिसी क्या है British माल पर हिंदुस्तान में कोई टैक्स नहीं लगेगा और उसके बदले में जो हिंदुस्तानी माल होगा उस पर जादा से जादा टैक्स लगाया जाएगा नतीजा क्या निकलेगा अगर British माल इस देश में टैक्स फ्री हो जाएगा तो गाओं गाओं में British माल सस्ता हो जाएगा और हिंदुस्तानी माल पर लगातार टैक्स बढ़ा दिया जाएगा तो हिंदुस्तानी माल महगा हो जाएगा तो स्वदेशी माल महगा हो जाएगा और विदेशी माल सस्ता हो जाएगा इसके लिए पॉलिसी बनाई है कमपनी सरकार ने जिसको कहा गया है charter for free trade और उसके तहत इस देश में अंग्रेज कुछ कानून बना रहे है कानून क्या बना रहे है ब्रिटेन के माल पर तो tax हटा दिया पूरी तरह से और कोई import duty नहीं लगेगी ब्रिटेन के माल पर और हिंदुस्तानी माल बनाने वाले लोगों पर सबसे पहला tax लगाया गया Central Excise and Salt Tax और ये अंग्रेजों ने क्यों लगाया है Central Excise Tax ताकि हिंदुस्तान में माल बनाने वाले लोगों का माल महगा हो जाए तो Central Excise Tax लगा दिया माने जो वस्तुएं बन रही हैं उस पर उत्पाद कर वस्तुओं के उत्पादन पर कर उसके बाद हिंदुस्तानी व्यापारी उन वस्तुओं को बाजार में बेच रहे है तो कंपनी सरकार ने वस्तुओं के बाजार में बेचने पर भी कर लगाया है जिसको अंग्रों ने कहा है sales tax फिर थीसरा कर कि बस्तूओं के उत्पादन पर कर बस्तूओं के बाजार में बिकने पर कर और उन बस्तूओं के बिकने से जो आमंदनी आ रही है उस पर भी tax और उसका नाम अंग्रेजों ने रखा है income tax तो उत्पादन पर central exercise बिक्री पर sales tax बिक्री से होने वाली आमंदनी पर income tax उसके बाद वस्तूओं का आवागमन जो है transportation जो है उस पर अंग्रेजों ने एक tax लगाया है जिसका नाम है octroy tax चुंगी नाका और उसके बाद एक आखरी tax और लगाया अंग्रेजों ने अंग्रेजी सरकार क्या करती थी sorry company सरकार क्या करती थी कि कहीं कहीं pull बनाती थी तो pull पर से माल लेके जब truck गुजर रहा है तो आपको pull का कर देना है क्योंकि हमारी सड़क आप इस्तेमाल कर रहा है तो उसको उन्होंने नाम दिया toll tax तो कितने tax लगा दिया अंग्रेजों ने बस्तूओं के उत्पादन पर central excise बस्तूओं की विक्री पर sales tax उसके बाद income पर income tax उसके बाद transportation के लिए आपको toll tax और octroy tax और ये पाचो tax अंग्रेज लगा रहे हैं इस देश के उद्योग पतियों पर ताकि इस देश के उद्योग पतियों का नाश किया जाए और इसके बदले में जितना भी ब्रिटेन से माल आ रहा है इस देश में उस पर से सारे tax हटा लिए गए हैं चूंकि ब्रिटेन का माल इस देश के गाओं गाओं में उनको बेचना है नतीजे क्या निकलते है जब ये पाँचो के पाँचो टैक्स लग जाते है और उस जमाने की बात कर रहा हूँ आज से लगबग 200 साल पहले की 1844, 1850 में सुरी, 1500 साल पहले की उस समय मैंने एक दिन हिसाब लगाया कि अंग्रेजी सरकार ने कुल कितना टैक्स लगा दिया हिंदुस्तान के व्यापारियों पर तो पता चल रहा है कि हर 100 रुपए के व्यापार पर 127 रुपए का टैक्स है और इस बात की गंभीरता को समझे कि हर 100 रुपए के व्यापार पर 127 रुपए का टैक्स है तो एक दिन हाउस अफ कॉमन्स में डिबेट चल रही है और एक MP कह रहा है कि हिंदुस्तान के व्यापारियों पर इतना टैक्स लगा दिया है ये सम मर जाएंगे तो दूसरा MP जवाब दे रहा है कि यही हमें करना है एक दूसरा MP खड़ा हो जाता है तो वो कहता है कि दोनों हाथ में लड़ू है हमारे या तो हिंदुस्तानी व्यापारी मर जाएंगे मने 100 रुपए पर अगर 127 रुपए टैक्स देना पड़ जाए तो या तो वो आदमी मर जाएगा और या वो बेइमान हो जाएगा और अगर वो बेइमान हो जाएगा तो भी हमारे गुलामी में आ जाएगा और बरबाद हो जाएगा तब तो हमारी गुलामी में आने ही वाला है अब आप ध्यान करिए इन दो बातों को कि इस देश में टैक्सेशन का सिस्टम क्यों लाया जा रहा है ताकि हिंदुस्तान के व्यापारियों को, पूंजी पतियों को, काम करने वालों को, उत्पादकों को बे इमान बनाया जाए या फिर उनको खलास कर दिया जाए इमानदारी से काम करें तो खलास हो जाए और इसके लिए फिर उन्होंने डिपार्टमेंट्स बना दिये इंकम टेक्स डिपार्टमेंट, सेंटरल एक्साइज डिपार्टमेंट, टोल टेक्स वाला डिपार्टमेंट, सेल्स टेक्स वाला डिपार्टमेंट और आपको मैं बताऊं कि ये पांचों के पांचों डिपार्टमेंट आज आज़ादी के पचास साल में भी चल रहे अंग्रेजों ने इन डिपार्टमेंट्स को बनाया था हिंदुस्तान के व्यापारियों का सत्या नाश करने के लिए तो मुझे लगता था कि जब 1947 में इस देश में आज़ादी आई तो अंग्रेजों द्वारा बनाये गए ये पांचों डिपार्टमेंट्स बंद कर देने चाहिए थे लेकिन वो आज भी चल रहे और उसी दोर की एक जानकारी और दूँ कि अंग्रेजों ने सबसे पहले जब इंकम टैक्स लगाया तो उसकी रेट क्या है कितना इंकम टैक्स देना पड़ता है तो अंग्रेजों का जो सबसे पहला इंकम टैक्स का रेट है वो 97 परसंट का है माने 100 रुपए की इंकम है तो 97 रुपए का टैक्स आपको देना पड़ेगा माने सिर्फ 3 रुपए आपको मिलेगा और आपको शायद ये मालुम होगा कुछ बुजर्ग यहां बैठे होंगे इस सभा में आज़ादी के 1947 के बाद कम से कम 20-25 साल तक इंकम टैक्स इस देश में 97 परसंट लगता रहा है आज़ादी के बाद की बात कर रहा हूँ 1970-72 तक 97 परसंट ही इंकम टैक्स लगता रहा है इस देश में जबकि आज़ादी आ गई थी 1947 में तो मेरा सबसे पहला और गंभीर प्रशन ये है कि जो टैक्सेशन का इस्ट्रक्चर अंग्रेजों ने बनाया वही टैक्सेशन का इस्ट्रक्चर इस समय देश में चल रहा है अंग्रेजों ने क्यों बनाया हिंदुस्तानी व्यापारियों को बरबाद करने के लिए और हिंदुस्तानी व्यापारी बरबाद हुए 1835-1840 में इस देश की क्या इस्थती है व्यापार के छित्र में उसका एक आंकड़ा है और ये आंकड़ा स्टेटिस्टिक्स ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स की डिबेट से मैंने निकाला हाउस ऑफ कॉमन्स की डिबेट चल रही है तो एक MP कह रहा है कि हिंदुस्तान का व्यापार है कितना पूरी दुनिया में तो एक सर्वे किया है और वो सर्वे किया है कई यहां के रेवेन्यू ओफिसर्स हैं जो ब्रिटेन की सरकार के यहां पर पोस्टेड है और उनका एक हैड है हैड ओफिसर जिसका नाम है विलियम एडम तो विलियम एडम कई रेवेन्यू कलेक्शन के ओफिसर्स को लगाता है सर्वे के काम में पता लगाओ कि हिंदुस्तान का टोटल ट्रेड कितना तो उसका आंकड़ा है 1835, 1840 के आसपास और ये 1850 तक भी चलता रहा है 1850 के आसपास तक हमारा टोटल ट्रेड सारी दुनिया के ट्रेड का वन थर्ड है माने पूरी दुनिया में अगर उस जमाने में 100 बिलियन डॉलर का ट्रेड चल रहा हो तो 33 बिलियन डॉलर का ट्रेड अकेले हिंदुस्तान का है इसको एक दूसरे तरीके से भी कह सकते हैं कि आज से डेड़ सौ साल पहले इस देश का कुल व्यापार सारी दुनिया के व्यापार का 33 टका है और इस बात को एक तीसरे तरीके से ऐसे भी कहा जा सकता है कि 1850 के आस पास तक दुनिया में जो टोटल एक्सपोर्ट हो रहा है उस एक्सपोर्ट में हिंदुस्तान का प्रतिशप 33 प्रतिशप है और आज आज़ादी के 50 साल के बाद हिंदुस्तान का हिस्सा टोटल वर्ड मारकेट में कितना है जानते है Reserve Bank of India के figures हैं ये मेरे नहीं Last year Reserve Bank of India की report ये बता रही है कि Total World Trade में हिंदुस्तान का contribution क्या है 0.01% हम जब गुलाम हैं अंग्रेजों के और अंग्रेज इस देश का सत्यानाश करने पर तुले हुए हैं और डेड़ सो साल पहले की ये बाते हैं तब इस देश में कोई high-tech नहीं है तथा कतित high-tech नहीं है high-tech तो है लेकिन ये जो so-called high-tech है वो नहीं है industries का structure भी mega structure नहीं है माने mega projects इस देश में नहीं है तब हमारा total world market में contribution 33% है और आज इस देश में लाखों लाख करोड रुपए के investment के बाद 244 national public sector के होने के बाद इतनी विदेशी कमपनियों को बुलाने के बाद हिंदुस्तान में इतने बड़े-बड़े घराने होने के बाद इतनी high-tech लेने के बाद total volume of trade कितना है .01% तो हम तरक्की की तरफ बढ़ रहे हैं या विनाश की तरफ बढ़ रहे हैं कहा यह जा रहा है कि आप बहुत तरक्की कर रहे हैं तो मैं मानता था कि तरक्की होती अगर 33% वाला trade हमारा 50% हो गया होता 70% हो गया होता तो तो मानता कि हिंदुस्तान ने तरक्की कर लिए लेकिन ये तो घटके 0.01% पे आ गया तो हम तरक्की कर रहे हैं या कहीं पीछे की तरफ जा रहे हैं और इसी के साथ याद आ गई एक बात तो बता रहा हूँ विलियम एडम ने जो सर्वे कराया है उस सर्वे में कुछ ऐसे आश्या जनक पत्य हैं जो आप सुनेंगे तो चक्रा जाएंगे विलियम एडम अपनी रिपोर्ट में रिख रहा है कि 1835-1840 के आस पास हिंदुस्तान में स्टील बनाने वाली 10,000 फैक्टरियां है आज से 1500 साल पहले और वो जो 10,000 स्टील बनाने वाली फैक्टरियां है उनमें जो स्टील बनता है 1850 के आस पास वो स्टील इस क्वालिटी का है कि आप उसको वर्षों वर्षों तक पानी में पड़ा रहने दीजिए उस पर जंग नहीं लग सकता वो महरोली का खंबा सेकड़ों साल से खड़ा हुआ है उस पर एक प्रतिशत भी कहीं जंग नहीं है और आज आधुनिक टेक्नोलजी से बनने वाले किसी भी स्टील को आप अपने आंगन में फैक दीजिए तीन महीने बारिश में उसको पड़ा रहने दीजिए मैं चैलेंज से कहता हूँ उस पर जंग लग जाएगा दोड़ सो साल पहले स्टील बन रहा इस देश में तो उस पर एक प्रतिशत का जंग नहीं लगता वर्षों वर्षों तक ऐसे ही है और दस हजार फैक्टरियां इस्टील बना रही है और टोटल प्रड़क्शन ओफ इस्टील कितना है उस जमाने में ये सुनेंगे तो और आश्यर करेंगे टोटल इस्टील प्रड़क्शन है अठारे सो पचास में हिंदुस्तान का एक साल का करीब करीब 80-90 लाक तन एक साल का और आज जानते हैं कितना स्टील प्रड़क्शन है इस समय देश में मुश्किल से 72-75 लाक तन इतने मेगा प्रोजेक्ट्स हैं इतना हैवी इन्वेस्टमेंट है इतने बड़े बड़े सफेद हाती हमने खड़े किये हुए है तब स्टील प्रोड़क्शन है 70 लाक तन के आसपास और उस जमाने में 10,000 स्टील बनाने की फैक्ट्रियां है तो उनका स्टील प्रोड़क्शन है करीब 80-90 लाक तन और हिंदुस्तान 1850 में स्टील एक्सपोर्टिंग कंट्री रहा है और ये दस्टावेज ब्रिटेन के पार्लिमेंट के है जब एक MP कह रहा है कि East India Company के जितने जहाज बनाए गए है वो सब हिंदुस्तान के स्टील को इंपोर्ट करके बनाए गए है और उस जमाने में 1850 के आसपास सबसे बढ़िया जो स्टील बनता है वो हिंदुस्तान में बनता है या फिर एक दूसरा देश है डेनमार्क में बनता है तो डैनिश स्टील जो माना जाता है वो इंडियन स्टील से उस जमाने में 19 है और इंडियन स्टील डैनिश स्टील से 21 है और अगर 10,000 स्टील बनाने के कारखाने है और इतना बड़ा स्टील के उत्पादन का तंत्र है तो जरूर कोई ना कोई जबरजस्त हाई टेक रहा होगा इस पेश में ये एक अलग बात है कि हम उसको जानते नहीं क्योंकि अंग्रेजों ने वो दस्तावेज नश्ट कर दिये और उनी अंग्रेजों के दस्तावेजों के कुछ दूसरे हिस्से है जिनके आधार पर पता चला है कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा स्टील प्रोडक्शन होता था अठारे सो पचास के आस पास सरगुजा में सरगुजा मद्यप्रदेश का एक इलाका है इस पूरे सरगुजा में स्टील बनाने के सबसे ज़्यादा कारखाने रहे और सरगुजा में स्टील बनाने के कारखाने क्यों रहे तो जिनको आप ट्राइबल्स पीपूल कहते हैं, वो उस जमाने के सबसे बड़े स्टील प्रोड्यूसर लोग हैं, जिनको हम मानते हैं कि ये तो पड़े लेके नहीं है, क्योंकि इनके पास डिगरी नहीं है, क्योंकि इन्होंने बी-टेक नहीं किया, क्योंकि इन्होंने एम जानते हैं लेकिन दुर्भाग ये है कि वो टेक्नॉलजी आगे तक पहुँच नहीं रही है वो टेक्नॉलजी खतम कैसे हुई अंग्रेजों ने ये हिंदुस्तान के स्टील बनाने वाले कारखाने बंद कराए कैसे बंद हुए अंग्रेजों ने एक कानून बना दिया कानू त्राइबल्स होते थे, वो जंगलों मेंसे, जो खाने होती county, ख़दाने होती थे, उन मेंसे इस्टील का रॉमेटिरियल ले आते थे, और स्टील बनना थे, अंग्रेजों ने क्या किया, कि एक एक्कानून बना दिया, कि कोई भी ट्राइबल खदानों मेंसे और नहीं निकाल सकता और बाकाइदा इसको सक्ती से लागू करा दिया और फिर उन्होंने ये गोशना कर दी कि खदानों मेंसे अगर और कोई निकालेगा ट्राइबल तो उसको चालीस कोड़े मारने की सजा और उस देपर भी वो ना मरे तो उसको गोली मार दी जाए इतना सक्ती से वो कानून इस देश में लागू हो गया तो धीरे धीरे आदिवासियों के स्टीरी के ओर लेने पर पाबंदी लगा दी गई और धीरे धीरे वो खतम होते चले गई और करम के काल में वो करीब करीब समाप्त हो गए हैं और आपको जानकर ये आश्यर होगा कि ये कानून जो लोग टिकनॉलजी जानते हैं वो लोग आईरन और नहीं ले पाते और उसके दूसरी तरफ क्या चल रहा है कि बड़ी बड़ी विदेशी कमपनियां उन आईरन और्स को खोद खोद कर ले जा रही हैं जापान की एक कमपनी उसका नाम है निपपंडेर नो वो इसी धंदे म लगी हुई है तो जापान की कमपनी को तो हिंदुस्तान की ख़दाने खोद कर ले जाने की खुली चूट है लेकिन हिंदुस्तान का कोई आदिवासी उस ख़दान में से रो मेटीरियल लाकर इस तील बनाए तो उस पर पाबंदी लगी हुई है वो रो मेटीरियल नहीं ल आज तो हमारी सरकार है आज तो हमारे लोग हैं जो पार्लेमेंट में बैटे हैं अब तो हम मानते हैं कि ये देश अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हो गया है तो फिर वही कानून जो अंग्रेजों ने चलाया इस देश को बरबाद करने के लिए वो क्यों चल रहा है और क उसे इस्टील बनाकर वापस इसी देश में लाकर बेचती है और फिर दूसरी बार भी मुनाफ़ा लेकर जाती है ये धंदा तो अंग्रेजों के जमाने में चलता था वो तो आज भी चल रहा है कैसे मैं मानूं कि ये देश आज़ाद हो गया और इस तरह से अंग्रेजों ने क्या किया है कि इस देश के तमाम हुनरमंद लोगों को बरबाद और आपने एक किस्ता और भी सुना होगा कि ये इस्टील बनाने वाले लोगों को ऐसे बरबाद किया अंग्रेजों ने एक दूसरा किस्ता सुना हो हिंदुस्तान में बहुत बेश कीमती और बहतरीन कपड़ा बनाने वाले कारीगर होते थे और उन कारीगरों के हाथ का बनाया हुआ कपड़ा सारा देश जानता है कि एक छोटे से रिंग मैंसे पूरा थान पार निकलता था धाका की मलमल इस देश में बनती थी धाका उस जमाने में इसी देश का हिस्सा था बंगलादेश तो 72 में बना है उसके पहले वो थोड़ा पाकिस्तान का हिस्सा था और 47 के पहले हमारे देश का हिस्सा था और ये किस्सा मैं आप से कह रहा हूँ 1750 से 1850 के बीच का इतना बहतरीन कपड़ा बनाने वाले जो कारीगर होते थे उनके हाथ का बुना हुआ कपड़ा कोई कलपना नहीं कर सकता कि मशीन इतना महीन कपड़ा बुन सकती है क्या जिस टेकनोलजी जिस हुनर से वो कपड़ा बनाते थे और सारी दुनिया वों कपड़ा बिक्ता था, मशूर था हिंदुस्तान का कपड़ा। सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट earnings होती थी हमारे देश को, वो दोई चीजों से होती थी, या तो हमारे मसाले बिक्ते थे, या हमारा कपड़ा बिक्ता था। तो कपड़ा बनाने वाले जो कारीगर थे, अंग्रेजों को उनसे परेशानी थी, अंग्रेजों को क्या परेशानी थी, लंका शायर और मांचेस्टर का कपड़ा इस देश में बिक नहीं पाता था, क्योंकि हिंदुस्तानी कपड़ा ही इतने क्वालिटी का बनता था, कोई नहीं था लंका शायर और मांचेस्टर के कपड़े कुछ तो अंग्रेजों ने क्या किया फ्री ट्रेड के नाम पर हिंदुस्तान का बेहतरीन कपड़ा बनाने वाले कारीगरों के अंगूठे काटे गए उनके हाथ काटे गए सूरत के इलाके में दस्तावेज हैं मेरे पास एक लाख से ज़्यादा कारीगरों के अंगूठे कटे हैं अंग्रेजों के जमाने बिहार में एक इलाका है उसका नाम है मदुबनी मदुबनी के इलाके में अंग्रेजों ने करीब धाई से तीन लाख कारीगरों के हाथ काटे है और अंग्रेजों की इस्ट इंडिया कमपणी ये काम करते हुए बड़ा गर्व महसूस कर रही है और जब लंका शायर और मांचेस्टर का कपड़ा बिकना शुरू हो जाएगा तो हिंदुस्तान की कपड़ा मिलें बंद हो जाएगी और ये हिंदुस्तान का कपड़ा उद्योग, इस देश का सबसे बड़ा उद्योग है, जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट अर्निंग देता है, अगर ये कॉलैप्स हो जाएगा तो इंडियन एकॉनमी कॉलैप्स हो जाएगी, ये डिबेट है ब्रिटिश पार्लिमेंट, औ जाद में क्या हुआ है, कि लंका शायर और मानचेस्टर से आने वाले कपड़े पर टेक्स हटाया गया, और हिंदुस्तान के वियापारियों के ना सिर्फंगूटे और हाथ काटे गए बलकि हिंदुस्तान के व्यापारी जो कपड़ा बना रहे हैं, उन पर टेक्स भी बढ बाद में यहां से वो raw material भी ले जा रहे हैं और raw material जो जा रहा है वो cotton के रूप में जा रहा है और अंग्रेजों को raw material ले जाने के लिए बड़ी problem आ रही है उस जमाने में तो उस problem को solve करने के लिए अंग्रेजों ने जानते हैं क्या किया रेल चलाई है इस डेश मेरे बहुत स के गाउं गाउं से cotton एकठा करके रेल में भरके उसको बंबई तक पहुचाया जाए और बंबई से पानी के जहाज में भरके लंदन ले जाया जाए सबसे पहली रेल चलिये है इस देश में ये एहमदाबाद बंबई वाली ये सबसे पुरानी रेल वे लाईन है इस देश के एक्सपेरिमेंट के रूप में अंग्रेजों ने जो रेल चलाई है वो सबसे पहले चलाई है बंबई से ठाना के बीच में लेकिन जब एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुल हो गया है तो फिर उन्होंने सबसे पहली रेल चलाई है एहमदाबाद और बंबई का पूरा का पूर यहां से क्या होता है रेल चल रही है उसमें कॉटन भर भर के यहां आ रहा है बंबई के बंदरगाह पर और बंबई के बंदरगाह से वो कॉटन जहाजों में भर कर इंग्लेंड जा रहा है तो जहाजों में जो कॉटन भर कर इंग्लेंड जाता था तो अंग्रेजों को अपन में डूबने के चांसेज उसके ज़ादा होते हैं तो अंग्रेजों ने उसकी एक युक्ति लिकाली थी कि वहां से जहाजज खाली नहीं आना चाहिए तो अंग्रेज क्या करते थे कि उसमें नमक भर के उस जहाज को हिंदुस्तान में बेजा करते थे और वो नमक यहां बंबई के बंदरगाह पे निकाल दिया जाता था और उसमें फिर कॉटन बरके वो जहाज वापस लंदन चला जाता था नतीजा क्या होने लगा कि अंग्रेजों के जहाज आते थे तो नमक आता था नमक आता था तो नमक का धेर लग जाता था तो अंग्रेजों की इस्ट इंडिया कमपनी को प्रॉबलम हुई कि इस नमक का करें क्या तो उन्होंने एक नियम बना दिया कि हिंदुस्तान के गाउं गाउं में ब्रिटेन का नमक बिकवाना शुरू कर दो तो इसके लिए उन्होंने क्या किया इसके लिए उन्होंने ये किया कि हिंदुस्तान में जो अपना नमक बनता था स्वदेशी उस पर टैक्स लगा दिया और ब्रिटेन का जो नमक आता था उसको टैक्स फ्री कर दिया नतीजा क्या निकला कि हिंदुस्तान में अंग्रेजों का गाउं गाउं में नमक भी बिकने लगा और ये बात गांदी जी को बरदाश्ट नहीं थी गांदी जी की उमर उस जमाने में ये 1890 की बात में कह रहा हूं मुश्किल से 20-21 साल की उमर थी और लंदन की एक वेजिटेरियन काउंसिल के मेंबर थे तो लंदन की वेजिटेरियन काउंसिल के मेंबर की हैसियत से उन्होंने एक लेक लिखा था 1890 में उसकी फोटो काउपी मुझे मिल गई है उस लेख में गांदी जी लिख रहे हैं कि ये अंग्रेज कितने कुरूर हैं इन्होंने हिंदुस्तानी नमक पर भी टैक्स लगा दिया है और हिंदुस्तानी नमक पर टैक्स लगा के इन्होंने क्या किया है गाओं गाओं में हिंदुस्तानी नमक महंगा हो गया है और अंग्रेजों की चाल ये है कि उनका जो ब्रिटिश नमक है वो हिंदुस्तान के गाउं गाउं में बिके और वो क्या कह रहे है वो कह रहे है कि अंग्रेजों के दोनों हाथ में लड़ू है इंडियन नमक पर टेक्स लगा दिया है तो इंडियन नमक महगा हो गया है उससे revenue collection भी बढ़ गया अंग्रेजों का और ब्रिटेन का नमक गाउं गाउं में सस्ता हो गया है उसकी बिक्री से मुनाफ अभी हो रहा और तब गांदी जी कह रहे हैं कि ये तो इतना क्रूर कानून है इसके खिलाफ तो कुछ होना चाहिए गांदी जी की उमर उस समय मुश्किल से 20-21 साल की है लेकिन उस उमर में उनके दिमाग में ये मन्थन चल रहा है कि कुछ होना चाहिए और वो मन्थन चलते चलते 1930 में नमक सत्याग्रे के रूप में प्रकट हुआ और गांदी जी ने नमक सत्याग्रे किया क्यों है गांदी जी ने नमक सत्याग्रे इसलिए किया है कि अंग्रेजों का नमक इस देश में बिक रहा है इंडियन नमक पर टेक्स लगा हुआ है हिंदुस्तानी लोगों को नमक बनाने से रोका जाता है अंगरेज़ों कि लोग इस देश में नमक बनाते हैं और बेचते हैं इस कानून को मैं तोड़ूँगा और इसके खेलाफ मुझे सत्याग्रे करना है गांदी जी के साथ इस सत्याग्रे में आने के लिए कोई तैयार नही तो गांदी जी कह रहे हैं कि पंडित तुम एक बार नमक कानून तोड़ कर देखो तो तुमको पता चल जाएगा कि आजादी आती है कि नहीं आती है और इस देश में नमक सत्याग रहे आजादी के प्रतीक के रूप में उभर कर आया और उस गांधी नाम के व्यक्ति ने दांडी के समुदर तट पर एक मुठी नमक हाथ में लेकर 6 अपरेल 1930 को कसम खाई है कि आज के बाद इस देश में अंग्रेजों का नमक नहीं बिकेगा गाओं गाओं में गली गली में अपना नमक हम बनाएंगे और इसके लिए हमको नमक कानून तोड़ना पड़ेगा तो हम तोड़ेंगे और उस नमक कानून को तोड़ने में लाखों लाखों लोग जेल गए हैं पूरे देश में लाखों लाखों लोग अंग्रेजों की लाठी चार से घायल हुए और हजारों लोग उसमें मर गए है बाद में अंग्रेजी सरकार को जुकना पड़ा है और वो सारा का सारा वापस किया गया लेकिन आज मैं आपको दुर्भागे से कहूं कि जिस गांधी ने सन 1930 में 6 अपरेल को एक मुठी नमक हाथ में लेके कसम खाई थी कि इस देश में आज के बाद गिदेशी नमक नहीं विकेगा उस देश में आज़ादी के पचास साथ के बाद और अन्नपूर्टा और ये ताली बजाने की बात नहीं है अगर आज़ादी के पहले अंग्रेजों की सरकार के जमाने में इस देश में अंग्रेजों का नमक दिखता था और उस पर टैक्स लगा के उसको महंगा कर दिया गया था तो आज आज़ादी के 50 साल के बाद भी वही द्रश इस देश में हम देख रहे हैं और क्या द्रश देख रहे हैं कि हिंदुस्तान की सरकारों ने विदेशी कमपनियों को नमक बनाने के लिए खुली छूट दे दी है इस नमक को बनाने में कौन सी हाई टेक है आप जरा मुझे बताईए नमक को बनाने में कौन सी मशीन लगती है ये मुझे बताईए सूरज की रोशनी होती है समुद्र का पानी होता है सूरज की रोशनी और समुद्र के पानी के मिलन से नमक बन जाता है और हिंदुस्तान में हजारों साल से ये टेक्नालोजी इस्तेमाल होती है सारी दुनिया के कई देशों में यही टेकनालोजी इस्तेमाल होती है और इस काम के लिए भी अगर विदेशी कमपनियों को बुलाया जाए तो मैं कैसे मालनू कि यह देश आजाद हो गया है और कहीं गांदी जी की आत्मा देखती होगी स्वर्ग से तो आठ आठ आऊसू रोती होगी कि जिस देश में मैंने नमक सत्याग्रह किया उस विदेशी कमपनी का नमक ना खाया जाए इसके लिए आज इस देश के लोग बाजार में विदेशी कमपनी का नमक ख़़ीभ रहे शायद हमको मालुम नहीं है हम कितना बड़ा national crime कर रहे जब ये काम हम कर रहे और इसलिए मैं मानता नहीं कि ये देश आजाद हो गया इस देश में गुलामी के पहले की जो व्यवस्थाएं थी आजादी के पहले की जो व्यवस्थाएं थी वही व्यवस्थाएं चल रही है और अंग्रेजों ने इस तरह से इस देश को खलास किया है एक दो और उधारन दूँ आपको कि अंग्रेजों के जमाने की व्यवस्थाएं कैसे चल रही है 1865 में अंग्रेजों ने इस देश में एक कानून बना दिया उस कानून का नाम था Indian Forest Act और ये कानून अंग्रेजों ने क्यों बनाया ये कानून अंग्रेजों ने बनाया कि हिंदुस्तान में जंगल जो होते थे वो ग्राम समाज की संपत्ती होते थे गाउं सभा की संपत्ती होते थे तो गाउं के लोगों का जंगल पर अधिकार होता था और जब जंगल गाओं समाच की संपत्ती होते थे ग्राम सभा की संपत्ती होते थे तो जंगलों की रखवाली करने का काम गाओं के लोगों का होता था और गाओं के लोग मानते थे कि ये हमारी प्रॉपर्टी है तो उस प्रॉपर्टी को सुरक्षित और संरक्षित रखने के उन्होंने पचासो तरीके अपनाए थे हिंदुस्तान में आज भी एक ऐसी जाती है राजिस्तान में जिस जाती का नाम है विश्नोई और एक बार मैं ये विश्नोई जाती के लोगों के गाओं में जाके आया अलवर जिले के आसपास के अलाके में ये विश्नोई जाती के लोग काफी रहते हैं तो एक बार मैं उनके गाओं में गया था व्याख्यान करने के लिए तो मैंने उनके गाओं के सरपंच और मुखिया से कहा कि आप मुझे अपने गाओं का इतिहास बताईए पहले फिर मैं आपसे कुछ कहूंगा पहले तो मैं आपसे सुनने आया तो गाओं के मुखिया ने बताया कि राजीब भाई सन 1865 में अंग्रेज सरकार ने हमारे विश्णोई जाती के हजारों लोगों का कतल किया मैंने कहा क्यूं तो उन्होंने बताया कि उसका मतलब ये था कि अंग्रेजौने एक कानून बनाया था उस कानून का नाम था फॉरस्ट एक्ट तो मेरे समझ में आ गया कि अच्छा इंडियन φोρεस्ट त्ट कि हाँ वो ही कानून तो मैंने का उसमें तो ये कर दिया था अंगरेजों नहीं कि जो जंगल गाओं समाज की संपत्ति होते थे उन जंगलों को सरकार की संपत्ति गोषित कर दिया था एकी कानून से एकी जटके में तो होता क्या था कि सरकार की संपत्ती घोशित होने से पहले अंग्रेज जब जंगलों को काटा करते थे तो अक्सर आदिवासीों के साथ उनके जगड़े होते थे आदिवासी पेड़ कटने नहीं देते थे अंग्रेज पेड़ काटते थे और उस विश्णोई गाओं के लोगों ने मुझे बताया कि जब अंग्रेज लोग हमारे याँ पेड़ काटने के लिए आते थे तो हमारी महिलाएं पेड़ पकड़ के खड़ी हो जाती थी पहले महिला का गरदन कटी थी उसके बाद पेड़ कटता था हमारे नوجवान पेड़ पकड़ के खड़े हो जाते थे पहले नوجवानों का शरीर कटता था उसके बाद पेड़ कटता था और हजारों हजारों पेड़ को बचाने के लिए इस तरह से हमारे जाती के लोगों ने कुर्बानिया दी है और ये सब कुछ अंग्रेजों ने किया था 1865 के इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के कानून के आधार पर और 1865 में जैसे ही वो कानून पारित हो गया तो वैसे ही अंग्रेजों ने क्या घोशित कर दिया कि अब पूरे हिंदुस्तान के जो जंगल है वो अंग्रेजी सरकार की संपती है और जब वो सरकार की संपती गोशित हो गए तो सरकार जैसे चाहे उनका इस्तेमाल करे गाउं समाज के लोगों को कोई हकी नहीं है उन्होंने हजारों हजारों साल से जंगलों को लगाया है उन्हीं लोगों का जंगलों पर कोई हक नहीं है जिन्होंने जंगल लगाए हैं जिन्होंने जंगल खड़े कियें और जिनको जंगलों से कुछ लेना देना नहीं और जो जानते नहीं कि जंगल कैसे लगाए जाते हैं उनको पेड़ काटने का अधिकार मिल गया क्योंकि एक्ट बना दिया अंग्रेजों ने और अंग्रेजों के काम करने का तरीका क्या था कि जब किसी को मारना हो खलास करना हो बर्बाद करना हो तो उसके लिए कानून बना दो तो वो क्या कहते थे हम तो कानून का पालन कर रहे हैं बने आपकी जेव कट रही है आपकी बरबादी हो रही है और अंग्रेजों के लिए वो कानून का पालन हो रहा है तो 1865 में उन्होंने कानून बना दिया अब उस कानून के पालन करने के लिए उन्होंने हिंदुस्तान के हजारों हजारों आदिवासियों को मार दिया क्योंकि वो जंगल बचाने की लड़ाई लड़ते थे उस कानून में एक प्रोवीजन है प्रोवीजन क्या है? 1865 का जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट है वो ये कहता है कि कोई भी आदिवासी या कोई भी हिंदुस्तानी व्यक्ति जंगल के पेड़ नहीं काट सकता और जंगल से लकड़ी भी नहीं ला सकता बले ही अपने निजी इस्तेमाल के लिए क्यों नहों? उसके उल्टे तरफ अगर अंग्रेजी सरकार चाहे और अंग्रेजों के ठेकेदार चाहें तो करोणों पेड़ कट सकते हैं तो अंग्रेजी सरकार को और अंग्रेजी ठेकेदारों को तो लाइसेंस मिल गया पेड़ काटने का लेकिन हिंदुस्तान के लोग जो जंगलों में रहते थे अगर वो पेड़ काट कर लकड़ी ले आएं अपना खाना बनाने के लिए तो उन पर पाबंदी लगा दी उन्होंने कानून से और अगर कोई भी व्यक्ति जंगल से लकड़ी लाया है खाना बनाने के लिए तो उसको जेल हो जाएगी और अंग्रेजों ने इसी काम के लिए एक पोस्ट बनाई जिसका नाम था डिस्टिक फॉरेस्ट आफिसर डी एफ ओ और ये पोस्ट बनी अठारे सो पैंसट में और इस पोस्ट के आदमी का काम क्या था यही कि कोई भी हिंदुस्तानी अगर जंगल से लकडी काट लाए तो उसको सजा दिलवाना उसके उपर केस बनाना उसको मारना उसको पीटना और दूसरी तरफ अंग्रेजों के ठेकेदार और उनकी कमपनियां पेड़ काटें तो उनको लाइसेंस जारी करना तो 1865 में ये कानून अंग्रेजों ने बनाया ठीक है 1947 में अंग्रेज चले गए लेकिन कानून अभी भी वोई है और आज भी इस देश में 1865 का वही इंडियन फॉरेस्ट एक्ट चल रहा है जो अंग्रेज बना कर गए थे और उसके प्रोवीजन क्या है उसका वो प्रोवीजन जिसमें आप पेड़ नहीं काट सकते लेकिन अंग्रेजी सरकार और अंग्रेजों की कमपनियां पेड़ काट सकती है वो प्रोविजन आज भी वैसे का वैसा ही है अगर आपकी सुसाइटी में कोई पेड लगा हो और वो पेड आपकी सुसाइटी की दीवार गिराने वाला हो आप उस पेड को काट नहीं सकते और अगर आपने वो पेड काट दिया तो आपकी शिकायत कर दे कोई आदमी DFO से तो आपके उपर केस चलेगा ये कानून आज भी है और दूसरी तरफ कुछ विदेशी कमपनिया है इस देश में जो हर साल करोडों करोडों पेड काटती है और इस देश का सत्यानाश कर रही है उनको लाइसेंस मिला हुआ है जैसे एक कमपनी है उसका नाम है ITC Indian Tobacco Company नाम से ऐसा लगता है जैसे ये हिंदुस्तानी लेकिन मूलत है ये अमरीका और ब्रिटेन के पैसे से चलने वाली कमपनी ये कमपनी क्या करती है सिगरेट बनाती है और एक साल लेकिन तंबाकू के ऊपर जो कागज लपेटा जाता है वो तो बनाना पड़ता है और वो कागज लपेट कर जो सिगरेट की स्टिक बन जाती है उसको पैकेट के अंदर बंद करना पड़ता है तो पैकेट के लिए भी कागज बनाना पड़ता है फिर उनकी advertisement करनी पड़ती है company को तो उसके लिए poster चाहिए तो उसका भी कागज बनाना पड़ता है तो ये company on an average 500 cigarette बनाने के लिए एक पेड़ काटती है और हर साल ये company 1400 करोड पेड़ काट देती है उसको license मिला हुआ है आप अगर एक पेड़ काटें तो आपको जेल हो जाएगी ये कानून किसका है ये कानून अंग्रेजों के जमाने का क्यों चल रहा है इसका जवाब कौन देगा 1947 में हम आज़ाद हो गए थे ये कानून खतम हो जाना चाहिए था लेकिन क्यों चल रहा है अभी भी ये कान आज़ादी के पचास साल बात तक और अंग्रेजों ने जो जंगल गाओं समाज की संपती थे वो छीन कर सरकार की संपती गोशित कर दिये 1947 में जो सरकार आई थी उसको सबसे पहला काम ये करना चाहिए था कि जंगलों को वापस गाओं समाज की संपती गोशित करना चाहिए था लेकिन वो तो नहीं हुआ आज तर तो कैसे मुमानूं कि ये देश आज़ाद हो गया 1894 में हमें अंग्रेजों ने एक कानून बनाया उसका नाम था Land Acquisition Act और ये Land Acquisition Act क्या था गाओं गाओं के लोगों की जमीन हडपने के लिए अंग्रेजों को एक कानून की जरूरत थी क्योंकि अंग्रेजी पुलिस आफिसर जो होते थे वो गाओं गाओं में जाते थे लोगों को मारते थे पीटते थे उनकी जमीन हडप लेते थे और ना सिर्फ जमीन हडपते थे बलकि हिंदुस्तान के बड़े बड़े राजबी लोग अंग्रेजों ने हडप लिये थे यहां के जो कई राजा थे उनकी स्टेट हडप ली थी अंग्रेजों ने और ऐसा एक किस्ता तो आप सब को मालूम होगा जहांसी किरानी लक्षमी भाई की स्टेट को अंग्रेजों ने हडप लिया था और जहांसी किरानी लक्षमी भाई की स्टेट को जब अंग्रेजों ने हडप लिया था तो उसी के लिए जहांसी किरानी ने युद्ध किया था बाद में जहांसी गरानी की हत्या कराई थी इसी देश के कुछ गद्दारों ने मिलकर जहांसी गरानी को मरवाया था अंग्रेजों के साथ उसको धोके से और वो गद्दार खांदान इस देश में अभी भी मौझूद है तो जहांसी गरानी की हत्या हुई थी मामला क्या था? कि स्टेट थी जहाँ से की उसको हडप लिया था तो अंग्रेजों का एक आफिसर था उसका नाम था डलहॉजी डलहॉजी अक्सर यह कहा करता था कि यह हम को हमेशा स्टेट हडपनी पड़ती है गाओं गाओं की संपत्ती हमको हडपनी पड़ती है और इसके लिए हमको बड़ी हिंसा करनी पड़ती है और अंग्रेजों को बड़ी मुश्किल भी सहन करनी पड़ती है क्यों ना इसको हडपने का एक कानून बना दिया जा जाए किसानों की जमीन को छीन लिया जाए और वो जमीन छीन कर अंग्रेजी सरकार इस्ट अंडिया कमपनी को बेचे या किसी विदेशी कमपनी को बेचे ये धंदा करती थी उस जमाने की अंग्रेज सरकार और आपको मैं बताऊं कि दुर्भाग आज हमारा ये है कि वो 103 साल पुराना कानून आज भी इस देश में चल रहा है बस इतना फरक हुआ है कि उस जमाने में अंग्रेज सरकार इस देश के गाउं की जमीन चीन कर विदेशी कमपनियों को बेचती थी अब हमारी सरकारे गाओं के किसानों की जमीनों को छीन कर विदेशी कमपनियों को बेच रही है इतना ही फरक है पहले जो धंदा अंग्रेज करते थे अब वही धंदा भारत की सरकारें कर रही है तमाम प्रदेशों की सरकारें कर रही है और ये सरकारें तर्क क्या देती हैं कि देश के प्रगती के लिए देश के भले के लिए गाओं की जमीन चीन कर विदेशी कमपनियों को देना बहुत जरूरी है और उसी के आदार पर क्या हुआ है पिछले पाँच वर्षों में सन 1991 से लेकर 1996 के बीज में महरास्ट की हजारों हेक्टेयर जमीन विदेशी कमपनियों को बेची गई है हजारों हेक्टेयर जमीन गाओं के लोगों से चीन कर उनकी पिटाई करके उनको मार कर उनको डरा के उनको धमका के उनकी जमीन चीनी गई है और विदेशी कमपनियों को दी गई है गुजिरात में पिछले पाँच साल में हजारों हेक्तेर जमीन किसानों की छ hone कर विदेशी कमपनियों को बेच ही गई है और हिंदुस्तान का कोई एक प्रदेश ऐसा नहीं है करनाटक में हजारों हेक्तेर के जंगल कटवाये गए है ताकि विदेशी कम्पनियों के कारखाने वहां लग सके कोजेंट्रिक्स की बिलजिली की जो परियोजना आ रही है करनाटक में वो इसी आधार पर आ रही है कि दक्षन के वो जो पश्चिम घाट है वहां का उसके जो बहतरीन जंगल है उनको कटवाया जाए और विदेशी कम्पनी की परियोजना चले वहां पर यह धंदा तो अंग्रेश सरकार करती थी इस देश में अगर वही धंदा आज़ादी के 50 साल के बाद हमारी सरकार कर रही है तो इसको मैं अंग्रेशी सरकार कहूं कि हिंदुस्तानी सरकार कहूं और मैं कैसे माननू कि यह देश आज़ाद है जिस तरह से अंग्रेश जमीन च्छीना करते थे गाउं गाउं की वैसे ही जमीन अगर आज छिन रही है और दी जा रही है विदेशी कमपनियों को तो कैसे माने कि ये देश आजाद हो गया काम तो वो ही चल रहे है देश तो वैसे ही चल रहा सरकारें तो वैसे ही काम करती है जैसे अंग्रेजों के जमाने में करती है 1860 में अंग्रेजों ने एक कानून बनाया उसका नाम था Indian Police Act और यह जो 1860 का इंडियन Police Act बनाया यह अग्रेजों ने क्यों बनाया इसलिए बनाया कि 1857 में इस देश में कराنتी हो गई थी विद्रो हो गया थो बगावत हो गई थी सारे देश में मंगल पांडे को फांसी की सजा हुई थी बैरकपुर की छावनी में और सारे देश में आग लग गई थी गाओं गाओं में नوجवान खड़े होने लगे थे युवकों के मंडल आ गए थे और वो यवकों के मंडल सिर अंगरेजी सरकार के लिए खत्रा पैदा करते थे तो अंगरेजी सरकार ने हिंदुस्तान के करामतिकारियों को पीटने के लिए मारने के लिए उन पर गोली चलाने के लिए एक special कानून बनाया जिसका नाम था Indian Police Act और उस पुलिस एक्ट में उन्होंने क्या किया कि हर अंग्रेजी सिपाही के हाथ में एक डंडा पकड़ा दिया कि तुम हिंदुस्तानी करांतिकारियों पर लाठी चार्ज कर सकते हो और कानून कैसे बनाया कानून ऐसे बनाया कि हर अंग्रेजी पुलिस आफिसर को हर अंग्रेजी सिपाही को हिंदुस्तान के करांतिकारियों पर लाठी चार्ज करने का अधिकार होता था जिसको तक्नी की भाषा में मैं कहता हूँ कि हर अंग्रेज आफिसर को राइट टू ओफेंस था लेकिन पिटने वाले को राइट टू डिफेंस नहीं था और जैसे अंग्रेज सिपाही किसी को पीट रहा है बदले में अगर वो व्यक्ति जो पिट रहा है वो अंग्रेजी सिपाही को पीट दे तो केस उस व्यक्ति के ऊपर चलता था जिसने अंग्रेज सिपाही को पीटा ना की अंग्रेज सिपाही के ऊपर जो पीट रहा है इसी को तकनी की वाशा में कहते हैं कि हर अंग्रेज को right to offense था लेकिन पिटने वाले को right to defense नहीं था और इस काम के लिए अंग्रेजों ने हर सिपाही के हाथ में डंडा पकड़ा दिया और उस डंडे के बाद इस देश में दना दन लाटी चार्ज होना शुरू हो गया और जो कानून अंग्रेजों ने बनाया था 1860 में वही कानून आज भी चल रहा है इस देश में और आपको शायद मालूम नहीं होगा कि हिंदुस्तान का हर कॉंस्टेबल हाथ में डंडा लिये क्यों गूमता है ये हिंदुस्तान के हर कॉंस्टेबल के हाथ में डंडा किसने दिया कानून कौन सा है जो हाथ में वो डंडा लेके गूमता वो कानून अंग्रेजों के जमाने का है 1860 का और वो डंडा क्यों दिया ताकि हिंदुस्तानी लोगों को पीटो अपने ही भाईयों को पीटो हमारे बहुत सारे लोग अंग्रेजी सरकार में नौकरी करते थे अंग्रेजी पुलिस में नौकरी करते थे तो हिंदुस्तानी अधिकारियों से हिंदुस्तानियों को पिटवा और इसी 1860 के इंडियन पुलिस एक्ट के आधार पर क्यूंकि हर अंग्रेजी पुलिस आफिसर को राइट टू आफेंस होता था और मरने वाले को राइट टू डिफेंस नहीं होता था इसी आधार पर गोली कांड हुआ था 13 अपरेल 1919 को जलियां वाला बाग में जिसमें कहीं कोई उत्तेजना नहीं थी और एक भी करांतिकारी के हाथ में ना लाटी थी ना डंडा था ना बंदूक थी ना पिस्टॉल थी कुछ भी नहीं थी और उन करांतिकारीों के उपर गोली चलाने का आदेश दिया डायर ने और डायर ने जिस तरह से गोली चलाई वो जलियां वाला बात जिसने देखा हूँ मैं तो वहां तीन बार गया हूँ उस मैं घुसने के लिए बहुत चोटा सा रास्ता है मुश्किल से साड़े तीन फिट का रास्ता है बहुत चोटा उस रास्ते पर डायर ने तोप ले जाके लगा दी कि कोई भाग ना सके और चारो तरफ से वो घिरा हुआ है बड़ी बाउंटरी है उसके तो बीस हजार लोगों की मीटिंग चल रही थी डायर अंदर गुसा फौज उसकी बिखर गई और बिना चेतावनी दी ये गोली चला दी 18 मिनट तक बराबर फाइरिंग होती रही और 18 मिनट की फाइरिंग में 2000 लोग मर गए वही पर और 2000 लोग मर गए बाद में डायर के उपर जब केस चला था तो उसने बयान दिया था कि मेरे पास गोलियां खتم हो गई थी अगर होती तो और आदा घंटे चलाता तो जब वो गोलियां चली 2000 लोग मर गए और बाकी लोग जो मरे वो भगदर से मरे जो बच गए वो कुई में कुदे जान बचाने के लिए और कुई में कुदे तो वहां मरे और उन गोलियों से मरने वाले लोगों के जो द्रश्य होते थे इतने भीवत स्थरे से लोगों को मारा है उन्होंने इतनी निरशन सता से इतने क्रूर क्रकत्यों से उन्होंने मारा लोगों को बाद में डायर के उपर जब केस चला तो डायर बाइज़त बरी हो गया उसको फांसी की सजा नहीं हुई क्यों नहीं हुई क्योंकि जज्ड है कहा कि 1860 का जो पुलिस एक्ट है वो डायर को गोली चलाने का अधिकार देता है मरने वाले को राइट टू डिफेंस नहीं देता इसलिए डायर का कोई कसूर नहीं है और डायर को ना सिर्फ छोड़ दिया गया बल्कि उसको लंदन में बड़े भारी सम्मान के साथ एक उपाधी दी गई थी